चलिए स्टूडेंट, हम लोग Question नंबर नाइन को सॉल्व करते हैं। देखिए Question नंबर नाइन में क्या कहा जा रहा है, आप लोग Question को पढ़िए। निम्नलिखित, आप लोग Question को पढ़िए, निम्नलिखित में प्रत्येक में से कौन सी संख्या बड़ी, हमें बताना है कि जो हमें संख्याएं दी गई हैं उनमें कौन सी संख्या बड़ी। तो सबसे पहले आप लोग फर्स्ट नंबर को ध्यान से देखिए। फर्स्ट नंबर में क्या दिया गया है, दो बटे में तीन और क्या दिया गया पाँच बटे दो। अब आपको बताना है कौन सी संख्या बड़ी है, ठीक है। चलिए अब आप कैसे बताओगे, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। देखिए अगर दो परिमेय संख्याएं आपको दी गई हैं, कौन सा परिमेय संख्या बड़ी है कौन छोटी है, इसको बताने के लिए कुछ बातों का को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। जैसे सबसे पहले तो आप इसके हर को बराबर करिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग हर को बराबर कर लेते हैं। हर को बराबर करने के लिए इसके ऊपर नीचे दो से गुणा कर दो, इसके ऊपर नीचे तीन से गुणा कर दो। तो करिए, क्या हो जाएगा, दो गुणे में दो बटे में तीन गुणे दो और पाँच गुणे में तीन बटे तीन गुणे में दो। हर बराबर करिए, दो दूनी चार बटे में छः, पाँच तिया पंद्रह बटे में छः। देखिए स्टूडेंट्स, अब हर बराबर हो गया। अब आपको कुछ बात ध्यान में रखनी है, आप बात समझिए। देखिए ए धनात्मक है और ए भी धनात्मक है, तो इस केस में जब हर समान हो तो जिसका अंश बड़ा होगा वो हमारी परिमेय संख्या क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। बात समझ गए। देखिए ए भी धनात्मक है, ए भी धनात्मक है, दोनों धनात्मक है, हर क्या है, बराबर है। जब हर बराबर होंगे तो जिसका अंश बड़ा होगा वो संख्या हमारी बड़ी होगी। तो आप बताइए किसका अंश बड़ा है, बोलिए किसका अंश बड़ा है, पंद्रह बटे छः, ये हमारा बड़ा है ना, तो जिस तरफ बड़ा रहेगा उस तरफ आपको मुंह खोल देना है। तो हमारी जो पंद्रह बटे छः है वो बड़ी है किससे, चार बटे छः, और ये पंद्रह बटे छः किसके लिए आई है, पाँच बटे दो के लिए, ठीक है। तो लिखिए संख्या पाँच बटे दो, पाँच बटे दो, दो बटे तीन से बड़ी है। तो समझ गए स्टूडेंट्स। चलिए अब हम लोग सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सेकंड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। सेकंड को आप ध्यान से देखिए, उसमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया माइनस पाँच बटे में छः और क्या दिया गया माइनस चार बटे में तीन। अब दोनों ही ऋणात्मक हैं, ठीक है। आप लोग एक बात और समझिए, अगर हमारे पास दो भिन्न संख्याएं हैं इस तरीके से, जिसमें से एक धनात्मक है और एक ऋणात्मक, तो आपको पता है ना जो धनात्मक होगी बड़ी होगी किससे, ऋणात्मक वाली से। तो दोनों ऋणात्मक है यहाँ पर, तो हमें चेक करना पड़ेगा। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहला काम हर बराबर कर लीजिए, तो हर बराबर करने के लिए देखिए यहाँ पर आप माइनस पाँच बटे छः रहने दीजिए, अगर इसके ऊपर नीचे दो से गुणा कर दें तो ये भी बराबर हो जाएगा। और आपको पता अगर कोई परिमेय संख्या है तो उसके अंश और हर में समान संख्या से गुणा कर सकते हैं, तो कर दीजिए। तो यहाँ पर दो से गुणा करिए, यहाँ पर दो से गुणा करिए, माइनस पाँच बटे में छः माइनस चार दूनी आठ बटे में तीन दूनी छः, ठीक है। अब देखिए क्या हो गया है, हर बराबर हो गया है। स्टूडेंट्स अब एक बात आपको ध्यान रखना है, क्या है, ऋणात्मक है। ऋणात्मक के केस में ध्यान से सुन लीजिए, ऋणात्मक के केस में हर बराबर है तो जिस भिन्न का हर, जिस भिन्न का अंश छोटा होगा वो क्या होगी, बड़ी होगी, ठीक है। अब देखिए जैसे आप लोग देखते हैं संख्या रेखा पर, ऐसे हमारी समझिए क्या है, संख्या रेखा है, तो यहाँ पर जीरो होता है, यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर माइनस टू, यहाँ पर माइनस थ्री, यहाँ पर माइनस फोर, यहाँ पर माइनस फाइव, ऐसे संख्याएं होती हैं। जैसे यहाँ पर माइनस फोर हमने लिखा, माइनस फोर यहाँ पर आपने लिखा, यहाँ पर minus three, minus two, minus one, ठीक है। अब ये जो माइनस वन है क्या है, बड़ा है किससे, माइनस फोर से, बात समझ रहे हो। माइनस थ्री क्या है, छोटा है किससे, माइनस वन से, भाई माइनस वन बड़ा है, इससे भी माइनस वन बड़ा है, लेकिन जो माइनस वन है वो जीरो से छोटा है। तो आपको पता चल गया ना कि जो ऋणात्मक संख्या होगी जितनी बड़ी होगी वो छोटी होगी। जैसे माइनस चार छोटा है माइनस तीन से, माइनस तीन छोटा है माइनस दो से, माइनस दो छोटा है माइनस एक से। इसी तरीके से ये जो माइनस पाँच है वो बड़ा होगा किससे, माइनस आठ से। माइनस आठ छोटा होगा ना माइनस पाँच से, तो लिख दीजिए जो माइनस पाँच बटे छः है वो बड़ा होगा किससे, माइनस आठ बटे छः से। अब माइनस पाँच बटे छः लिख दीजिए, आता है माइनस पाँच बटे छः माइनस आठ बटे तीन के स्थान पर क्या लिख सकते हो, देखिए इसको दो से काट सकते हो, दो चौके आठ, दो तीन छः, माइनस चार बटे तीन, चार बटे तीन से। समझ रहे हो स्टूडेंट आप लोग। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, थर्ड नंबर को ध्यान से देखिए स्टूडेंट, क्या दिया गया है, माइनस तीन बटे चार और दो बटे माइनस तीन में हमें बताना है कि कौन संख्या बड़ी है। अब आपको एक बात पता होनी चाहिए, जैसे अगर हम लिखे हैं माइनस ए अपॉन बी और हमने लिख दिया है माइनस माइनस यहाँ पर लिख दीजिए ए माइनस बी, तो दोनों का मतलब एक ही बात है, ठीक है। चाहे देखिए इस ऐसे समझिए आप कि अगर हमारे पास कोई भी परिमेय संख्या है इस तरीके से है, तो वही इसके अंश और हर में समान संख्या से गुणा कर सकते हैं। तो जब समान संख्या से गुणा करोगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और नीचे मिलेगा आपको माइनस बी। तो इसका मतलब ये जो दोनों बातें लिखी गई हैं दोनों बातें एक ही हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, जैसे माइनस तीन बटे चार लिखा है ना, तो इसके ऊपर नीचे हमने माइनस वन से गुणा किया तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। समझ गए आप लोग? अब हमें बताना है कौन सी बड़ी है, तो बड़ी छोटी कैसे बता सकते हो जब तक हमारा हर बराबर ना हो। हर बराबर करिए, हर बराबर करने के लिए इसके ऊपर नीचे तीन से इसके ऊपर नीचे चार से गुणा कर दीजिए, तो माइनस तीन गुणे में तीन करेंगे, चार गुणे में तीन किया। आगे देखिए माइनस दो है, इस चार से यहाँ पर गुणा किया और चार से यहाँ पर गुणा किया, देखिए क्या हो जाएगा, माइनस तीन त्रिक का माइनस नौ, चार तिया बारह, दो चौके आठ, तीन चौके बारह। अब आप लोग देखिए हर तो बराबर हो गया है, तो अंशों को ध्यान से देखिए, निगेटिव है दोनों, तो निगेटिव के केस में क्या होता है, जो जैसे देखिए ये माइनस नाइन है वो क्या होगी, छोटी होगी, किससे, माइनस आठ से। अभी हमने संख्या रेखा पर आपको समझाया था ना, तो बस लिख दीजिए माइनस नाइन अपॉइंट ट्वेल्व क्या होगा, छोटा होगा, किससे, माइनस एट अपॉइंट ट्वेल्व से। तो यानी कि जो माइनस एट अपॉइंट ट्वेल्व है वो बड़ा है। लिखिए माइनस एट अपॉन में ट्वेल्व के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ से टू अपॉन माइनस थ्री, लिखिए टू अपॉन में माइनस थ्री माइनस तीन बटे चार से बड़ा है। ठीक है, चलिए चलिए स्टूडेंट हम लोग चौथे नंबर पर चलते हैं और देखते हैं उसका सोल्यूशन क्या होगा। तो चौथे नंबर को आप लोग ध्यान से देखिए, क्या दिया गया इसमें, माइनस वन अपॉन फोर और यहाँ पर दिया वन अपॉन फोर। अब आप लोग देख करके बता सकते हैं कौन सी संख्या बड़ी है, क्योंकि देखिए निगेटिव है पॉजिटिव है, पॉजिटिव वाली बड़ी ही होगी। तो जो माइनस वन अपॉन फोर है वो छोटा है किससे, वन अपॉन फोर से। जिस तरफ खुला होता है वो संख्या बड़ी होती है, तो वन अपॉन फोर बड़ी है किससे, माइनस वन अपॉन फोर से लिखे जाता है। जो वन अपॉन फोर है वो बड़ा है one upon four minus one upon four से बड़ा है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का। चलिए स्टूडेंट हम लोग इस पांचवें नंबर को भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया, माइनस तीन सही दो बटे में सात और क्या दिया गया है, माइनस तीन सही चार बटे में पाँच। तो सबसे पहले इसको आप सॉल्व करिए, सात त्रिक इक्कीस दो तेईस माइनस तेईस बटे सात हो जाएगा। यहाँ पर देखिए पाँच या पंद्रह चार उन्नीस, तो माइनस उन्नीस बटे में पाँच। देखिए ये समान नहीं है तो क्या काम करेंगे, इसको उठा के इसके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, इसको उठा के इसके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो माइनस तेईस गुणे में पाँच लिखिए बटे में सात गुणे में पाँच। यहाँ पर सात को उठाइए उन्नीस गुणे में सात, यहाँ पर पाँच गुणे में सात। सॉल्व करिए, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह तो माइनस एक सौ पंद्रह, सात पचे में पैंतीस। यहाँ पर ध्यान से देखिए उन्नीस सत्ते कितना होता है एक सौ तैंतीस, तो माइनस एक सौ तैंतीस बटे में पाँच सत्ते पैंतीस। अब स्टूडेंट्स आपको ध्यान देना है, देखिए हर तो बराबर हो गया है, लेकिन ये जो अंश है ये नेगेटिव में है। तो नेगेटिव के केस में क्या होता है इस बात को आप समझिए। देखिए ये संख्या संख्या रेखा पर हमने अभी आपको समझाया था, बगैर चिन्ह के आप देखिए 115 133 है, ठीक है। तो जब आप चिन्ह लगा दोगे तो ये जो 115 है माइनस है ना, तो माइनस एक सौ तैंतीस छोटा है किससे, माइनस एक सौ पंद्रह से। जब आप माइनस चिन्ह लगाओगे तो जो बड़ी संख्या है बगैर चिन्ह के धनात्मक, जब ऋण लग जाएगा तो छोटी हो जाएगी। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए 133 115 है ना, तो ये जो माइनस एक सौ पंद्रह है ये बड़ा हो जाएगा किससे, माइनस एक सौ तैंतीस से। तो लिखिए माइनस एक सौ पंद्रह बटे में पैंतीस बड़ा है किससे, माइनस एक सौ तैंतीस बटे में पैंतीस से। अब लिख दीजिए अतः देखिए माइनस एक सौ पंद्रह बटे पैंतीस किसके लिए लिखा गया है, माइनस तीन सही दो बटे सात के लिए। एक इसके लिए लिखा गया माइनस तीन सही चार बटे पाँच के लिए। माइनस तीन सही दो बटे सात माइनस तीन सही चार बटे पाँच से बड़ा है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से ये जो हमारा क्वेश्चन था हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.